नमस्कार दोस्तों आप शबी का बहुत बहुत श्रागत है दोस्तों आज का यह वीडियो आप शबी के लिए बहुत ज़्यादा महत्पुन और बहुत ज़्यादा खाश रहने वाली है इसलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को आप बिल्कुल ही मिशना करें और शुरू से कर अंत तक जरूर दिखिएगा कि दोस्तों इस वीडियो में आपको काफी कुछ जानने और काफी कुछ शीखने कुछ दोस्तों तो दोस्तों आपको बताना चाहेंगे कि आपकी राशी की ही एक एशी खाश्यत है आपको दिखावा करना बिल्कुल भी पशन नहीं आता जिया तो दोस्तों कुछ ना कुछ संकट आपके उपर जरूर आता है जिससे आपकी खुशी दुख में बदल जाती है इसलिए दोस्तों आप लोग जादा दिखावा और खुशी जाहिर नहीं करते जो आपको बता दिए कि आप लोग अपने वाइभार में बहुत इमंड़र रह होती है और दोस्तों जिन में ज़्यादा attitude भी नहीं होती है दोस्तों आप लोग दिल के इतने अच्छे होते हैं कि आप लोग दोस्तों की खुशी में अपनी खुशी देखते हैं शाथे दोस्तों आपको बता दें कि आप लोग दोस्तों को पहले खुश रखते हैं फिर अप परसिते होते हैं जी दोस्तों आप लोग मद्वान होने के शास सद्वी कुछल भी होते हैं एक बाद आपकी और है कि आप जब भी दुखी होते हैं तो दोस्तों की बिंग अपने नहीं होते हैं आ bolly क्या यह सच है या फिर नहीं दोस्तों कमेंट करें आप अपना नेचर ज़रूर बताईएगा और दोस्तों इसके शाधियं आपको बता दें कि बहुत बार आपके शाधिर शाधिया हुआ है कि आपको अपने ही लोग बहुत ज़्यादा दुख पहुंचाते जियां दोस्तों यानि कि आप लोगों को अपने करीबी लोग ही जो है वो ज़्यादा तर किष्ट देते हैं दोस्तों एक बात पर गौर करिएगा कि बाहर के लोगों से तो आप निकड़नी पड़ लेंगे बाहर की लोग अगर आपको चोट पहुँचाए तो दोस्तों का शमन आपको कर लेते हैं लेकिन दोस्तों दुख तो आपको तब होता है जब आपके अपने ही करीबी लोग आपको दुख पहुँचाते हैं आपके शाद बुरा वैवार करते हैं आपके शाद ऐसा अक्षर द आखिर आपके शाहत होता ही रहेगा अगर हाँ तो दोस्तों कब तक होता रहेगा आखिर कब तक यह जालिम दुनिया आपका फाइदा उठाती रहेगी आपको धोखा कब तक मिलता रहेगा जिया दोस्तों आखिर कब तक आपकी इमोशन की आपकी फिलिंग की कदर नहीं होती आपके जियोन में अभी तक आपको अश्रफलता नहीं मिल पाई है जिसके लिए आप कारी कर रहे हैं जिसके लिए आप जी रहे हैं जिसके लिए आपको हर चीज में शंगर्ष का समना करना पड़ता है आपका हर काम शंगर्ष यही पूरा होता है आपको जो चीज प्राप्त हुई है वह भी बहुत संगर्ष और आपकी कड़ी मेहनत से ही आपको प्राप्त हुई है दोसों आपने किशी से भी अपने किशी से भी यह चीजें नहीं मांगी है कोई भी खेरियत से आपको यह चीज नहीं मिली है दोसों आपने बहुती मेहनत करके खुद की दिन रात एक करके जाग जाग कर आपने जो भी शपलताएं है उन्हें हाशिल किये हैं लेकिन दोस्तों फिर भी यह दुनिया आपकी शुप भावनों की कदर नहीं करती। और दोस्तों आपको थोड़ी शी शफलता क्या मिल जाती है कि यह दुनिया आपसे जनने लगती है। आपको नीचे गिराने की कोशिज करने लगती है। पिछले कुश शालों शी आपकी आर्थिक सिती में भी भरी गिरावटाई है। जिए दोस्तों आपको बता दी कि आपका जीवन मानों पूरी तरह शीह बिखर गया है। दोस्तों आपको मैं बताना चाहूँगा कि लोगों में लोगों ने मन शे कभी भी आपको नहीं पूछा, आपको मन शमान नहीं किया। उपर शे आप से यह लोग मिठा मिठा बात करते हैं लेकिन अंदर शेही यही लोग आपके उपर क्या करते हैं यह तो आपको खुद पता ही होगा। शेही लोग चाहे किसी तरह हो लेकिन दोस्तों आपके यही आदत बिलकुल ना बदलें। आपको लोगों से अलग बनाती हैं आप पर हमेशा से लोग अलग अलग इंजाम भी लगाते हैं आपने जिसको अपना मान शमान दिया है उन्होंने ही आपको टाइम टाइम पर शाथ छोड़ा है। दोस्तों आप हमें कमेंड में बताइएगा क्या मैं गलत बहुलाओं। आपने जिनका भी शाथ दिया है आज वह आपके शाथ खड़ा है क्या वह आपको पुछता है क्या वह आपकी मुश्किल समय में आपसे कंदे मिलाकर खड़ा है क्या। दोस्तों इन शबी का जबा मिलेगा नहीं दोस्तों आप बिलकुल भी निराश ना हो दिल छोटा ना करें आपको हम बता दें कि आपके लिए जो आने वाला शमय होगा दोस्तों गरहों की गोचर की सिद्धी के शाथ बहुत अच्छा रहने वाले हैं और आने वाले शमय में आपका भी जिवन पावश बदलेगा और आना वाला शमय आपके लिए कुछ इस परकार चैंज होने वाली है जिसे दोस्तों आपकी जुनकाल में खुशियां ही खुशियां रहने वाली है जिसे दोस्तों हम आपको बता दें कि बगवान शिंदेव का शिरबाद अब आने वाले शमय में आपके उपर पढ़ने वाले हैं एक बात यह भी है दोस्तों आप जरूर ध्यान सुनिएगा कि बगवान शिंदेव नियाय की देवता हैं जो लोग अन्याय करते हैं बगवान शिंदेव उन्हें कतई जहर वाले शाजाएं देती हैं जिन्होंने भी आपके गलत किया है जिन्होंने भी आपका अपमान किया है और दोस्तों जिन्होंने भी आपको ठेस पहुचाई है दोस्तों उनका हिशाब बगवान शिंदेव अविश करेंगे आपको इशिप इतना करना है कि आपको इशा लोगों से दूरी बना कर रखने हैं जिहां दोस्तों इस बात को आप जरूर ठान लें कि आपको इसे लोगों से बात बिलकुल भी नहीं करनी है होशके तो आप इन शे अपना रिस्ता ही तोड़ दें जिया दोसों लेकिन अगर कोई एशी बात है कि आप एशी रिस्ता नहीं तोड़ सकते हैं आपकी बहुत करीबी लोग है यानि आप इतना तो कर ही शकते हैं कि आप इनसे बात भी करना बन कर दें जिया दोसों जितनी भी होशके कम से कम बात करें क्योंकि दोस्तों जाहिर शी बात है कि आप में भी अब बहुत कुछ शेहन कर लिया है और दोसों शेहन करने की भी हद होती है और कोई लिमिट होती है को बता दें कि जब ऐसे लोग आप शे तमिश्य बात नहीं करते हैं आपका दर्द नहीं शमझते हैं आपके फिलिंग्स को ठेस पहुंचाते हैं यों के हैं तो आपको मान शमान नहीं देते हैं तो दोस्तों ऐसे लोगों से आपको कुछ करना नहीं है शिर्फ आपको इन से दूरी बना कर रखनी है जिया दोस्तों बात सित आपको इनसे बिल्कुल ना करना है और साधी दोस्तों आपको बिताती है कि आपको निराश होने की कोई भी आफशकता नहीं है तो दोस्तों जब भी आपके शाथ गलब हुआ है तो दोस्तों आप मान लिजिए कि यह आपके जीवन की शीख है वांकि दोस्तों भagवान शड़्देव आपके शाहतre है और कल्यान करने के के लिए आपके सब्सक्राइब के लिए यहाद करते हैं इसी प्रकार आप उन्हें हमेशा याद कीजिएगा तो दोस्तों यह आपके जुनकाल में हमेशा शुपकार ही आपको देने दोस्तों अंत में आक्षि बस यही निवेदन है अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब किजिएगा